नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका T R T Hindi channel पे। मित्रों, DELED कर रहे NIOS के द्वारा शिक्षकों को PCP के बारे में बहुत लोगों को अभी तक जानकारी नहीं प्राप्त है कि आखिर PCP है क्या और इसके अंतर्गत हमें कौन से कार्यक्रम करने हैं। जहाँ तक कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि पीसी की PCP के कुछ ऐसे कार्यक्रम हैं जिन्हें अगर आप पूरी नहीं करते हैं तो आपको एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। तो आज हम इस पर थोड़ी व्याख्या से बात करते हैं कि PCP आखिर है क्या। सबसे पहले तो PCP का फुल फॉर्म है personal contact programme tutoring session. तो ये जो है PCP, आप जो स्टडी सेंटर पे जाके जो पढ़ाई करेंगे वहाँ पे जो अनुभव प्रदान करेंगे, जो आप अपने ज्ञान को एक दूसरे के बीच साझा करेंगे या अपने शिक्षकों द्वारा आप में जो प्रॉब्लम है पढ़ने में, DELED की तैयारी करने में, उनमें जो विचार विमर्श करेंगे वही एक PCP प्रोग्राम है। जैसा कि यहाँ नीचे परिचय में आप देख रहे होंगे कि open and distance education system में पर्सनल संपर्क प्रोग्राम PCP का एक विशेष रूप से आपको दूरस्थ शिक्षार्थी के रूप में सहायता करने और उसे सुविधाजनक बनाने और अपने स्वयं के अध्ययन के दौरान अपनी समस्याओं का समाधान करने के लिए विशेष रूप से होता है। PCP के माध्यम से आपको ट्विटर, संसाधन व्यक्ति और सहकर्मी समूह के साथ बातचीत करने का अवसर मिलता है। आपकी सराहना करते हैं कि अध्यापन के बजाय संपर्क शब्द का प्रयोग पारंपरिक कक्षा शिक्षण और PCP के बीच एक स्पष्ट अंतर बनाता है। वास्तव में यह एक ऐसा कार्यक्रम है जहां आप सभी अपने सीखने के अनुभवों को साझा करने, शैक्षणिक समस्याओं का समाधान ढूंढने और अपनी सीखने की गतिविधियों में बाधाओं को दूर करने के लिए एक साथ आते हैं। तो संक्षिप्त में यह कहा जाए कि PCP जो है DELED कार्यक्रम की स्टडी सेंटर पे जाके तैयारी करना और इसमें अपने ट्यूटर या संसाधन व्यक्ति या सहकर्मी के द्वारा समूह में बातचीत और विमर्श कर अपनी त्रुटि को दूर करना और एक अच्छे और प्रभावी मार्गदर्शन प्राप्त करना, ये PCP है। यहाँ देखिए दिया गया है कि अवसर जीवन में शायद ही कभी आते हैं और बिना किसी देरी या झिझक के एक बार उन्हें लाभ लेते हैं। PCP आपके लिए एक ऐसा अवसर है। PCP सत्रों में किए गए सैद्धांतिक चर्चा, स्कूल आधारित गतिविधियों ABA, कार्यशाला आधारित क्रियाकलाप WBA और प्रैक्टिस टीचिंग PT अभ्यास करने में बहुत मदद करेगी। इसलिए आपको PCP के 100% सत्रों में भाग लेना चाहिए। तो PCP के मुख्य उद्देश्य क्या है वो भी हम जान लेते हैं। तो PCP में अनिवार्य रूप से भाग लेना होगा। हालाँकि PCP को क्रेडिट का कोई विशिष्ट काम नहीं है, फिर भी इसके लिए बहुत अधिक महत्व दिया गया है। इन सत्रों में उपस्थिति अनिवार्य है। आपको कम से कम 75% PCP ट्यूटोरियल सत्रों में शामिल होना है, जिनके बिना आपको टर्मिनल परीक्षा में उपस्थित होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ये बात तो मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, तो इस बात पे थोड़ा आप ध्यान देंगे कि PCP karykarm को आप अनुपस्थित ना करें, इसमें पूरी तरह से उपस्थित हो। 100 ना हो पाए लेकिन 75% जो कहा जा रहा है उतना आप ज़रूर पूरा कर लें। PCP के उद्देश्य आपको सक्षम करने हैं। संसाधन व्यक्तियों, ट्यूटर्स और साथी पेशेवरों के साथ बातचीत करने और अलगाव की भावना को दूर करने के लिए अवसर पाने के लिए इस प्रकार एक शिक्षक की भूमिका के बारे में बेहतर परिप्रेक्ष्य प्राप्त करने में मदद। शैक्षणिक समस्याओं और संदेह स्पष्ट करने के अवसरों में निपटने के लिए। तो जैसा कि PCP karykarm के अंतर्गत अगर आपको आपकी पढ़ाई के अंतर्गत कुछ भी दिक्कत आ रहा है, कुछ भी संदेह, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, तो वहाँ पे आप अपने कोऑर्डिनेटर या वहाँ पे जो स्टडी सेंटर में आपको जो पढ़ाएंगे उनके द्वारा आप अपने इस प्रॉब्लम को दूर कर पाएंगे। सीखने और कार्य को पूरा करने में ट्यूटर्स मार्गदर्शन प्राप्त करना, आत्मविश्वास विकसित करने और स्व अध्ययन के लिए प्रेरित होने के लिए, क्योंकि ऐसा होता है कि हम लोग कितना भी कोशिश कर ले खुद से पढ़ने के लिए, लेकिन अगर किसी और का एक अच्छे शिक्षक का अगर मार्गदर्शन मिल जाए तो हमें पढ़ने में कुछ अलग ही मन लगता है और हम कुछ अलग ही प्रकार से पढ़ाई में तैयारी कर पाते हैं। अपने सीखने की सुविधा के लिए अध्ययन केंद्र में उपलब्ध पुस्तकालय और आईसीटी संसाधन का उपयोग करने के लिए। वैसे तो बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें हैं, मैं कोशिश करूंगा कि यह पीडीएफ फाइल का लिंक आपको मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूं, ताकि अगर वीडियो से आप बहुत सी बातों को ना समझ पाएँ या ना सुन पाएँ तो वहां से आप इसे पढ़ के समझ जाएं। महत्व और PCP की गतिविधियां आप कर सकते हैं। तो क्या करना है, तो अपने साथी या सहपाठियों और ट्यूटर्स संसाधन व्यक्तियों को जानने के लिए बातचीत का अवसर प्राप्त करने के लिए निश्चित रूप से आप घर पर अलगाव की भावना से और आपके अध्ययन के बारे में तनाव से मुक्त होंगे। डीएलएड के बारे में बहुत सी बातें जानिए। PCP में बातचीत के दौरान कार्यक्रम अपने अध्ययन संबंधी समस्याओं से स्वयं अध्ययन और समाधान के शैलियों और रणनीतियों के बारे में साथियों और ट्यूटर्स के साथ चर्चा करें। कड़ी मेहनत से संबंधित अपने संदेहों को स्पष्ट करें और आपको ट्यूटर्स के पाठ्यक्रम की पुस्तकों में मिलते हैं। ट्यूटर्स से पाठ्यक्रम आधारित नियमन और स्कूल आधारित गतिविधियों के बारे में सुझाव प्राप्त करें। अपने ज्ञान और कौशल की समृद्ध करने के लिए अध्ययन केंद्र पर उपलब्ध पुस्तकालय और आईसीटी संसाधनों का उपयोग करें। अध्ययनों में आपकी प्रगति के बारे में अपने आप का आकलन करें, जो निश्चित रूप से आपको और सुधार के लिए योजना बनाने में मदद करेगा। टर्म एंड परीक्षा के लिए अच्छी तरह से योजना बनाएं और तदनुसार तैयार करें। PCP सत्र में भाग लेने से आत्मविश्वास हासिल करना, जिससे आप अपने प्रदर्शन में बेहतर कर सकते हैं। एक्स स्कूल आधारित गतिविधियों ए बी सी एम ए कार्यशाला आधारित क्रियाकलाप डब्ल्यू बीए और प्रैक्टिस टीचिंग पीटी को करने के लिए एक मजबूत सैद्धांतिक ज्ञान है। PCP के कुछ मुख्य घटक हैं। तो PCP ट्यूशन सत्र पाठ्यक्रम के शुरू होने के दूसरे महीने से रविवार और अन्य छुट्टियों के लिए टर्म एंड परीक्षा में दसवें महीने तक शुरू होते हैं। यह दो विशेष घटक हैं, एक पूर्व शिक्षण पाठ्यक्रम और दूसरा ट्यूटोरियल सत्र। तो यहाँ है कि PCP से पहले कार्य करने के लिए आपको PCP से पहले निम्नलिखित कार्य करने की सलाह दी गई है। तो जैसा कि अगर आप स्टडी सेंटर पे जाने से पहले या वहाँ पे जो आपको कार्यक्रम करने हैं, पढ़ाई करनी है, उनसे पहले कुछ बातें आपको सीख लेनी है, जान लेनी है। वो क्या है तो अपने अध्ययन केंद्र समन्वयक के साथ निकट संपर्क में होना, कार्यक्रम गाइड को पूरी तरह से पढ़ने के लिए और PCP के दौरान स्पष्टीकरण के लिए अंक नोट करें। PCP के प्रारंभ होने की तिथि के बारे में अध्ययन केंद्र से जानकारी एकत्र करना और इसके लिए पूर्व की तैयारी करना। PCP की तारीखों पर अपने आप को पूरी तरह से मुक्त रखने के लिए ताकि आप PCP के सभी पंद्रह दिनों में भाग ले सकें। अध्ययन सामग्री लाइन बाय लाइन और पेज बाय पेज के माध्यम से ईमानदारी से और PCP के स्पष्टीकरण के लिए वास्तविक अंक नोट करें। अपने संदेहों की पाठ्यक्रमवार सूची तैयार करने के लिए। तो जैसा कि यहाँ पे जो नंबर नोट करने की बात कही जा रही है वो नंबर आपको ग्रेड दिलाएगी और जैसा कि अगर आपका सर्टिफिकेट आएगा तो उस सर्टिफिकेट में वह ग्रेड अंकित रहेगा। यहाँ पे लास्ट में है योजना के इस तरह के सत्रों में आप असफल होने के बावजूद सभी में भाग ले सकते हैं। कम से कम पचहत्तर प्रतिशत सत्रों में भाग लेने की आवश्यकता है वो है। यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण बातें दी गई हैं, उसे थोड़ा हम लोग जान लेते हैं कि पीपी सत्रों को औपचारिक टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन के नियमित शिक्षण कक्षाओं के साथ तुलना या विचार नहीं किया जाना चाहिए। PCP सत्र वास्तव में बहुसंख्य प्रशिक्षकों के कुछ वास्तविक और आम संदेहों के संदेह समाशोधन सत्र हैं। यह ध्यान में रखा जाना चाहिए कि यदि हम प्रशिक्षु संदेह की लंबी सूची तैयार करें करेगा तो ट्विटर के सभी समय के साथ सभी प्रशिक्षकों में सभी संदेहों को स्पष्ट करने के लिए यह असंभव होगा। उपर्युक्त कारणों को ध्यान में रखते हुए प्रशिक्षकों और सलाह दी जाती है कि पीटीटीआई के शिक्षकों या सेवानिवृत्त शिक्षकों या प्रशिक्षकों जैसे स्थानीय नो कॉस्ट संसाधन की पहचान हो और अधिकतम संदेह उनसे स्पष्ट हो। PCP के दौरान आपको जो कार्य करने हैं, यहाँ पे उनकी भी व्याख्या की गई है कि आपको किस प्रकार से कौन सी पुस्तकें रखनी है और कब किन बातों की तैयारी करनी है, कैसे आपको अपना व्यवहार करना है, कैसे अपने सहकर्मी से या अपने समन्वयक से बात करनी है।
तो इन बातों को आप ज़्यादा जान पाएंगे इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। यहाँ अवधि में देखिए, सिद्धांत पाठ्यक्रम के लिए ट्यूटोरियल सत्र में पाँच दिनों के लिए, पंद्रह दिनों के लिए, एक वर्ष में पचहत्तर घंटे और दो साल में डेढ़ सौ घंटे के लिए आयोजित किया जाएगा। यानी हम जैसे हम लोगों को दो सत्र में पढ़ाई करनी थी, या PCP माध्यम दो सत्र में हमको डेढ़ सौ घंटे के लिए आयोजित होगा। उपस्थिति के बारे में तो कहा जाता है, मैंने कहा ही दिया है कि पचहत्तर प्रतिशत सत्रों में भाग लेना अनिवार्य है। नियुक्तियाँ देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके कार्य को पूरा करने और प्रस्तुत करना अनिवार्य है और सैद्धांतिक पाठ्यक्रम सामग्री से संबंधित है। आपको मार्गदर्शन मिलेगा, कार्य पूरा करने के समूह के विचार साझा करें, अलग अलग प्रश्नों का ध्यान रखें जो आपको अपने जवाब देने में कठिनाई महसूस करते हैं और इसे स्पष्ट कर लेते हैं। पाठ्यक्रम में दिए गए कार्यों में एक क्रेडिट प्रति पाठ्यक्रम होता है। अध्ययन केंद्रों में शिक्षण सत्र, तो एक वर्ष के दौरान प्रत्येक विषय में ट्यूटोरियल सत्र आयोजित करेगा। कार्यक्रम के दौरान केवल सिद्धांत पत्रों को निपटाया जाएगा। ये रविवार और अन्य छुट्टियों या ऐसे सुविधाजनक दिनों पर आयोजित किए जाते हैं जब आप में से अधिकांश भाग लेने में सक्षम होंगे। PCP सत्रों के दौरान प्रत्येक वर्ष सिद्धांत सिद्धांतों पर सत्र होंगे। PCP के कार्यक्रम नियमानुसार निम्नानुसार है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट ईयर का शेड्यूल दिया गया है कि आपको किस वक्त और किस समय या किस दिन में क्या पढ़ाया जाएगा। तो जैसा कि पंद्रह दिनों का यहाँ बायोडाटा दिया गया है, देख सकते हैं कि आपको फर्स्ट डे में inauguration and discussion on S B A five one one point one case study और आफ्टरनून सेशन दो से साढ़े चार पी एम में discussion on S B A five one one point two maintenance of school class records and registers and plenary session on course based assignment course five zero one and five zero two. यानी कि आपको जो पहले सत्र में आपके स्टडी सेंटर पर पढ़ाई करनी है वो आपको साढ़े दस से लेकर साढ़े चार बजे तक अपने विद्यालय में अपने स्टडी सेंटर पे उपस्थित रहना है और उपस्थित रह के इस प्रकार से जहाँ यहाँ पे शेड्यूल दिया गया है इस शेड्यूल से ही आपको पढ़ाया जाएगा और तैयारी आपकी करवाई जाएगी। आपके सारे बातों को यहाँ पे विचार विमर्श करते हुए सारी दिक्कतों को दूर करने की पूरी मदद यहाँ पे की जाएगी। लर्निंग लेवल से लेके आपको लास्ट पीरियड के लेवल तक पढ़ाई जाए, पढ़ाया स्टार्ट होगा। यह नोट में रखा जाएगा कि each season will be of twenty one half hour duration, the flexibility in the schedule in allow as per the local needs. आपको कम से कम ढाई घंटे का तो ड्यूरेशन इसमें लगना ही लगना अनिवार्य है। तो आप कोशिश करें कि इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर लें ताकि आपको अपने शेड्यूल को समझने में और पढ़ने में कोई परेशानी ना हो।
उम्मीद करता हूँ कि आप PCP के बारे में जान गए होंगे, और अगर कोई परेशानी है, इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि मैं अपने वीडियो में नहीं बता पाया, तो कृपया करके आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करें और इसे पढ़ें और इसे समझ लें। धन्यवाद आप लोगों का।